यूट्यूब पर हमेशा सर्च करें Atul Kumar Dixit और पढ़ें अपने मन के पाठ और कविताएँ। बेसिक शिक्षा परिषद द्वारा संचालित विज्ञान की पुस्तक आओ विज्ञान सीखें, कक्षा छः, पाठ दो, पदार्थ एवं पदार्थ के समूह। पाठ एक अपलोड किया जा चुका, आप प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हैं। पदार्थ किसे कहते हैं? पहला प्रश्न। तो उत्तर है कि पदार्थ वह है जो स्थान घेरता है, जिसमें भार होता है, जिसका ज्ञान हम अपनी ज्ञानेंद्रियों की सहायता से कर सकते हैं, जैसे कि मेज, कुर्सी, बाल्टी, तेल, पानी, हवा आदि। अब हवा भी एक पदार्थ है, वो भी स्थान घेरती है। आप गुब्बारे में हवा भरिए, देखिए वो स्थान घेरेगी। प्रश्न दूसरा है कि पदार्थ की कितनी अवस्थाएँ होती हैं? तो पदार्थ मैटर यानी कि तीन अवस्थाओं में होता है, ठोस, द्रव और गैस। ठोस पदार्थ किसे कहते हैं? सॉलिड। वे पदार्थ जिनके आकार एवं आयतन दोनों निश्चित होते हैं, ठोस पदार्थ कहते हैं। यानी कि आकार जैसा मेज हम जैसी बनाएँगे, जैसी रखेंगे वैसी ही रहेगी, ऐसा नहीं कि वो फैल जाएगी या थोड़ी देर बाद हवा की तरह कमरे से गायब हो जाएगी, नहीं। जैसे मेज, पत्थर, चाकू, जग, मकान, ये सब ठोस हैं, सॉलिड है। इनके जो अणु होते हैं बहुत समीप होते हैं। ठोस के गुण लिखिए। अब उत्तर है कि ठोस पदार्थ के आकार व आयतन दोनों निश्चित होते हैं। ठोस पदार्थों में कण यानी कि अणु बहुत पास-पास होते हैं, अभी बताया था। ठोस पदार्थों के कणों में आपसी आकर्षण बहुत अधिक होता है, इसीलिए वो एक दूसरे से चिपके रहते हैं। ठोस पदार्थों के कण अपने स्थान पर लगभग स्थिर होते हैं और ठोसों में संपीड़न नगण्य होता है, यानी कि वो दबाने से दबते नहीं हैं। अब तीसरा प्रश्न, द्रव जो द्रव पदार्थ हैं उनसे क्या तात्पर्य है? तो उत्तर है कि वे पदार्थ जिनका आकार निश्चित नहीं होता लेकिन आयतन निश्चित होता है, द्रव पदार्थ कहलाते हैं। जैसे कि एक लीटर दूध एक लीटर ही रहेगा, लेकिन जिस बर्तन में रखोगे वो वैसा ही स्थान घेर लेगा। अन्य उदाहरणों में देखें तो दूध, पेट्रोल, जल, पेट्रोल, डीजल, तेल, ये सभी जो है द्रव पदार्थ हैं। अब द्रव पदार्थ के कोई चार गुण लिखिए। अभी हमने ठोस पदार्थ के गुण देखे, अब द्रव पदार्थ के चार गुण। तो जो द्रव पदार्थ का आकार निश्चित नहीं होता लेकिन आयतन निश्चित होता, अभी बताया। दूसरा, ठोस पदार्थों की तुलना में द्रव के अणु एक दूसरे से दूर दूर होते हैं, इसीलिए वो बहते हैं, यानी कि उनका आकार निश्चित नहीं होता है। तीसरा, द्रव पदार्थों के कणों में आपसी आकर्षण बल ठोस की तुलना में कम होता है, होता तो है लेकिन ठोस की तुलना में कम होता है, इसीलिए उनका जो है आयतन तो निश्चित लेकिन आकार निश्चित नहीं होता। द्रव पदार्थों की संपीड़नता ठोस पदार्थों की तुलना में अधिक होती है, यानी कि उसको थोड़ा, लेकिन वो दबाने से दबेगा नहीं क्योंकि वो द्रव है। अब गैस क्या है? यानी कि ठोस और द्रव आप ठीक से समझ गए। ठोस बिल्कुल भी नहीं दबेगा, द्रव को हम थोड़ा दबा सकते हैं। अब गैस क्या है? गैस वे पदार्थ हैं जिनका आकार व आयतन दोनों ही निश्चित नहीं होता है, यानी कुछ भी निश्चित नहीं होता। अगर आप गुब्बारे में हवा भरी और गुब्बारे से अगर गुब्बारा फूट जाता है तो उसकी हवा गायब हो जाएगी, यानी कि उसका आयतन आकार कोई निश्चित नहीं होता है, कमरे से बाहर चली जाएगी। जैसे वायु, oxygen gas, hydrogen gas, nitrogen, carbon dioxide, ये सब जो हमारी गैस पदार्थ है। अब अगला प्रश्न है कि गैस की विशेषताएँ लिखिए। तो उत्तर है कि गैस का ना तो आयतन निश्चित होता और ना ही आकार। गैस पदार्थों के कण अपेक्षाकृत बहुत दूर दूर होते हैं। गैस पदार्थों के कणों में आपसी आकर्षण बल नहीं के बराबर होता, इसलिए तो वो उड़ जाती है। गैस पदार्थों की संपीड़नता सबसे अधिक होती है। अब पारदर्शिता के आधार पर पदार्थ कितने प्रकार के होते हैं, तो उदाहरण सहित लिखिए। देखिए, पारदर्शिता के आधार पर पदार्थ तीन प्रकार के होते हैं। पारदर्शी वे पदार्थ जिनके आर पार देखा जा सकता पारदर्शी कहलाते हैं। पदार्थ के इस गुण को पारदर्शिता कहते हैं, जैसे कि कांच, जल आर पार देख सकते हैं। पारभासी वे पदार्थ जिनके द्वारा धुंधला या आंशिक रूप से आर पार देखा जा सकता वो पारभासी कहलाते हैं। जैसे तेल लगा कागज, घिसा हुआ कांच, देख तो सकते लेकिन कम। और अपारदर्शी वे पदार्थ जिनके आर पार प्रकाश नहीं जा सकता या हम नहीं देख सकते, अपारदर्शी कहलाते, जैसे लकड़ी, कागज, दीवार, जितनी भी ठोस वस्तुएँ लगभग जिनके आर पार नहीं देख सकते अपारदर्शी कहेंगे। विलेय पदार्थ किसे कहते हैं? किसी द्रव में घुलने वाले पदार्थों को घुलनशील या विलेय पदार्थ कहते, जैसे शक्कर पानी में घुल जाती तो शक्कर विलेय पदार्थ, यानी बेपदार्थ जो पानी में घुल जाए तो विलेय पदार्थ कहलाते हैं। और अविलेय पदार्थ तो किसी द्रव जैसे पानी में ना घुलने वाले पदार्थों को अघुलनशील या अविलेय कहते हैं, जो घुले नहीं, तो ये विलेय। और विलेयक जिसमें घुलता है, जैसे पानी, उसको विलेयक कहते हैं, ये भी हम जान लें। अब प्रश्न है कि किसी पदार्थ के निर्माण की मौलिक इकाई क्या होती है? तो सभी पदार्थ जो सबसे छोटे कण कह सकते हैं, जिनसे बने हैं सभी, वो हैं परमाणु। पहले कहा जाता था अणु, लेकिन परमाणु सबसे, अब उससे भी इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और उससे भी छोटे हैं, लेकिन हम मानते हैं कि किसी पदार्थ के निर्माण की भौतिक इकाई, मौलिक इकाई परमाणु है। परमाणु किसे कहते हैं? तो प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण, परमाणु किसे कहते हैं? किसी पदार्थ का वह सूक्ष्मतम कण जो स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह सकता परंतु रासायनिक अपक्रिया में भाग लेता है, परमाणु कहलाता है। यानी कि रासायनिक केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट करता है लेकिन स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह सकता। परमाणु के अवयवों के रूप में नाम लिखिए। तो अभी बताया था कि परमाणु तीन चीजों, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। और इसकी खोज किसने की? इसकी एक ट्रिक है, ईंट पर नाच, यानी कि इलेक्ट्रॉन थॉमस थॉमसन और जैसे कि ईंट पर प्रोटॉन रदरफोर्ड और नाच न्यूट्रॉन चैडविक। आप चैनल से जुड़ें, आप इसी तरह आप पढ़ते रहेंगे, बहुत कुछ जानेंगे यहाँ से। अगला प्रश्न है कि अणु किसे कहते हैं? तो परमाणुओं से मिलकर अणुओं का निर्माण होता है।
अक्रिय गैसों को छोड़कर। और परमाणु जो होते हैं, अणु जो हैं स्वतंत्र अवस्था में रह सकते हैं, तो उनको हम अणु कहते हैं। तो ये थे आपके महत्वपूर्ण प्रश्न। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने साथियों को शेयर करें और आप कोई भी पाठ पढ़ना चाहते तो आप कमेंट्स में जरूर लिखें। चलिए मिलते हैं अगले पाठ के साथ, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत प्यार, बहुत बहुत नमस्कार।